दोस्तों आज हम बात करेंगे कि कैसे आप eshikshakosh के माध्यम से देख सकते हो कि कितने छात्र का नामांकन हो चुका है। आज हम आपको क्लास बाय क्लास बताएंगे कि कितना छात्र एवं छात्राओं का एडमिशन हो चुका है। इसके लिए आपको क्रोम पर आ जाना पड़ेगा। जैसे ही क्रोम को ओके करेंगे, इसके बाद यहाँ पर सर्च बार को यहाँ पर सर्च करेंगे eshikshakosh. जिसे eshikshakosh सर्च करेंगे, इसके बाद सबसे ऊपर की तरफ पे eshikshakosh इसको ओके कर लेंगे। जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपके सामने ऐसा फेस वैल्यू खुलकर आ जाएगा। आप देख सकते हो कि eshikshakosh पे यूज़र टाइम पे है स्कूल, टीचर, ऑफिशियल, अदर। चलिए स्कूल का चेक करना है, इसका तो इसको सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद स्कूल का you dice code और इसका पासवर्ड और इसका मैथ प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे। चलिए इसके बाद अपना जो स्कूल का डाइस कोड है उसको लिख लेंगे, जो पासवर्ड है इसको हम लोग लिख लेंगे। इसके बाद मैथ प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कर लेंगे, चार थ्री बारह। इसके बाद जिसे लॉगिन करेंगे तो आपके सामने ऐसा फेस वैल्यू खुल कर आ जाएगा। आप देख सकते हो कि एक नंबर पे है स्टूडेंट इनरोलमेंट, दो पे है टीचर, तीन पे है स्कूल, चार पे है पीएम पोषण योजना, पाँच पे है सेफ सैटरडे और छः नंबर पे स्पोर्ट्स असाइनमेंट और सात पे है राइज टिकट। इसके बाद आपको स्टूडेंट इनरोलमेंट पे ओके करेंगे। जैसे ओके करेंगे तो आपके सामने ऐसा ब्लैंक खुल कर आएगा। ठीक है, आप साइड में देख सकते हैं थ्री बार को, इसको ओके करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो आपके सामने ऐसा फेस वैल्यू आ जाएगा। आप देख सकते हो कि student enrolment, upload student attendance register, इसके बाद स्टूडेंट आउटबॉक्स। चलिए छात्र नामांकन यानी यानी स्टूडेंट इनरोलमेंट पे ओके करेंगे। जिसे इसके बाद ओके करेंगे, इसके बाद बैक होने के लिए थ्री बार को ओके करेंगे तो और आप बैक हो जाएंगे। इसके बाद स्क्रॉल करते आप नीचे की तरफ आएंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्लास बाय क्लास आपको दिख सकता है कि कितना बच्चा का एडमिशन हुआ है और कौन सी क्लास में कितने कितने बच्चों का ऑनलाइन नामांकन हुआ है, जिसके माध्यम से आप सभी बच्चे का एनरोलमेंट चेक कर सकते हो। साथ ही आप इसके बाद आ सकते हो यहाँ पे क्लास क्लास में जैसे ही सिलेक्ट करेंगे क्लास एक, इसके बाद सर्च करेंगे, यानी जितने बच्चे का आप नामांकन किए हैं ऑनलाइन सभी बच्चे का आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। इसके बाद आप देख सकते हो कि जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्लास वन में ग्यारह बच्चे हैं, तो आप देख सकते हो कि इसमें भी ग्यारह बच्चा है। आप इसी प्रकार आप ऊपर की ओर आएंगे और यहाँ से क्लास दो इसको ओके करेंगे, इसके बाद सर्च करेंगे। इसके बाद आप देख सकते हो कि क्लास टू में जितने भी बच्चे हैं सभी बच्चे का नाम आ चुका है। इसी प्रकार आप थ्री और फोर और फाइव चेक कर सकते हो। अगर आप सभी बच्चे के एक बार चेक करना चाहते हो तो इसके बाद सेलेक्ट पे ओके कर देंगे। इसके बाद हम सर्च करेंगे, इसके बाद अल्फ़ाबेटिक नाम की तरह अल्फ़ाबेटिक शब्द से आप सभी बच्चे का नाम आ सकता है। इसमें यह होगा कि आप अल्फ़ाबेटिक से निकाल सकते हो। इससे यह होगा कि किसी बच्चा का अगर नाम निकालना है, हमें नहीं पता ही है कि कौन से क्लास में है, तो अल्फ़ाबेटिक से हम लोग यहाँ से नाम खोज लेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करके बगल में उसका जन्म और क्लास और यहाँ से रोल नंबर देख सकते हैं। साथ ही आप चाहे चा, चाहिएगा तो आप देख सकते हो ऊपर की ओर यहाँ पे प्रिंटर का लोगो है। जैसे ही आप प्रिंटर के लोगो को ओके करेंगे तो आपके सामने ऐसा खुल कर आ जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से प्रिंट भी कर सकते हैं। इसके बाद आप इसको यहाँ पे लेटर है तो इसको लेटर को ओके करेंगे और ए फोर साइज में सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद बैक हो जाएंगे। आप देख सकते हो कि सभी बच्चा का नाम इस ए फोर साइज में आ चुका है। आप यहाँ से उस पी डी एफ को सिलेक्ट भी कर सकते हो। इसके बाद आपको बहुत आसानी होगी किसी भी बच्चा का नाम देखने में। ठीक है, thank you.